वड़ोद्रामा रहती दली समादनी सिक्षिका साथे सोशल मढ़िया पर पोते खिरिस्ते समाद नहों वानु जणावी तेनी साथे प्रेम समद बांदिया बाद तेना न्यूट फोटा वाइरल करवानी धम किया पी तेनी सामे धर्मों परिवर्थन करावी मस्जिद मा निका करी जिन्देगी खराब करनार एवा मुस्लिम यूवा कने तेना मदद करनारा सागीरतो सामें गोतरी पोलिस मत के फरियाद नोदाइश है बड़ोद्राना तरसाली हाइवे रोड ना आदस नगर मरेता ने मतन नीलारी चलाओ तेवा समीर अब्दुल कुरेशिन आमने यू पूर्वक ने पोते क्रिस्टे समादनों शे तेउन नाम मार्टिन सेम धारन करी प्रेम जाड मा फसाविया बात तेनी साथे माले ली अंगत पड़ो ना फोटोग्राफ वारर करवानी धमकिया पी बढ़ जबरी पूर्वक धर्म परिवर्तन करावी मस्धित मा निकाह करे ह बाद मा मुस्लिम समिर कुरेश यूती अने तेना पीता ने धाब्दम के आपी मैरेज रजिशन करावी हतु अने बाद मा विधर्मी युवक तेना परिवार्जनों हे हिंदी यूती ने चानलों नहीं करवा अने बूर्खों पहरवा दबान करी तेनी जिंदिगी नरक थी मामला है जिसमें एक नरके ने धर्मा परिवर्तम करके धिंदु नरकी को फसाया और उसके साथ बनात कर नहीं किया इस मामला में आपने ये फैर भी दिर्श किया है क्या है पुरा मामला और इन्वेस्टिगेशन में क्या बहा रहा है गोत्री पोली स्टेशन में जो एक विक्टिम है उसने अपनी कम्प्लेंड दी है जिसमें जो कम्प्लेंड में जो उसने फैक्ट लिखा है उसके इसाथ से धर्मस्वतंत्रता सुधारना अधिनियम 2021 एट्रोसिटी एक्ट और रेप की जो सेक्षन है वो सब इसमें लगी है एकोरडिंग टू जो कम्प्लेंडर है उसके इसाथ से एक जो यूवक है उसने सोस्यल मीडिया के माधियम से उसके परीचई में आया है और परीचई में आने के बाद उसके साथ उनकी दो-तिन मुलाकाते हुई और आफ्टर मुलाकात होने के बाद वो उसको एट जगा पे ले जाता है ओटल पे और उसके साथ जबर जस्ति उसकी इच्छा के विरुद उसके उपर बलात करता है और उनके जो पिक्चर है वो अपने मोबैल में रख लेता है बाद में वो पिक्चर में रिलीज कर दूँगा सब को दिखाऊंगा सोस्यल मीडिया पे रख दूँगा मैं रहेचा करके फिर बार-बार बलात कर किया है और बलात कर की बज़े से उसको प्रेग्नेंसी भी रही है लड़की को और वो प्रेग्नेंसी का uz hidden गएप साथ साधी किए साधी करने के बाद उसका जो यूटी का जो हिंदौ नाम है वह भी चेंज किया है और उसको लड़के का असली नाम है वो समीर अब्दूल कुरेश ही है और उसने जो सोचिल मीडिया पे नाम रखा था वो सेम मार्टीम रखा था और कितने समय से यह साली के बाद एक दूसे के साथ रहे और पुलिस से संग क्यों आई लगी क्या उसके साथ कुछ ज्यादा अत्यचर हो रहा था ज्यादा जास्ति कि एकोरडिंग टू विक्टिम स्टेट्मेंट कि 2019 से लेकर 2021 तक वो लोग आपस में रिलेशन में थे और यह रिलेशन जो लड़की बता रहे हैं उसकी साथ से उसकी जो फोटो है वो रिलीज नो हो जाए इसकी बज़े से वो दबाव में आकर उसके साथ रिलेशन बनाए पिर बाद में लड़की जो बता रहे हैं उसकी साथ से उसकी जो सहन सकती है उनसे ज्यादा ही अत्याचार हो गए हो इसलिए उसमें कंप्लेंट की हूँ